हेलो स्टुरेंट्स हम कर रहे थे गवर्नमेंट ओफ इंडिया एक्ट लाज शेश्ट में हमने 1909 का एक्ट किया आज हमेश शेश्ट में करेंगे इंडियान कॉंसे लेक्ट 1909 इसमें करेंगे वह कौन से कोज़े से जो गवर्नमेंट ओफ इंडिया का एक्ट 1919 है जिसको आफ्टर टैन लियर्स के बाद पास करना पड़ता है तो आज हम इस शेश्ट में कोज़िस करते हैं नेक्ट शेश्ट में हम इसकी पुर्वेजन करेंगे तो जो 1919 का एक्ट है इसकी जो में फ्रेक्टर्स हैं जिन वज़े से इस एक्ट को पास करना पड़ता है तो सबसे पहला कोज़ क्या आ जाता है उसका प्रिवियस एक्ट कौन सा था 1909 का तो फर्स्ट मुंट बनता है फेलियर ओफ इंडियान कौन से लेक्ट 1909 जो जी एक्ट था ज से रिस्पोंसिबल गवर्नमेंट हो एड्मिस्ट्रेशन अच्छे से रहन कर सके तो जो हमारी दिमांड्स थी क्या वह मिंटो मार्ले रिफोर्म रैक्ट में फुल्फिल हो पाई बिल्कुल भी नहीं हो पाई तो इसमें क्या होता है वास्ट एंड लिम्टेड पावर से वा गवर्नर जनरल और वाइसराय के पास ही रह गी तो इसका मिनिंग क्या हो गया जो नंबर से इंक्रीज के गए थे लेट्स लेटिव असेंबली वह तो सिर्फ नाम की ही रह गई थी इसमें जो हमारे अब्जेक्टिव थे वह अचीव नहीं हो पाई एंड जो हम स्टार्टि में रिफोर्म होने चाहिए जो गवर्नमेंट है अपने हर एक काम के लिए रिस्पोंसियबल हो और जो मनिस्टर्स थे वह क्या करते थे जो लेट्स लेटिक के द्वारा सप्लेमेंटरिक कोशन भी पूछे जाते थे उनको अंसर देने में धिनाय कर देते इसलिए हिम डिमा यह फ्ल चोक्त आया है वह क्या है ऐना इंके और जाड लेटिक क्रế摑़ अधन चर्राइए वब जे हुगए कोन परफेशल के बेद लेटिक के लेटिक मेंबल जो Two तो खुछ पास करते थे और बिल पास नहीं हो पाता था तो जो फर्स्ट था इसमें भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स थी तो इसके बाद नया एक्ट पास करने की क्या-क्या कोजिस हैं तो इसका सेकंड कोज बनता है चेंज हिंदा पोलसी ओफ मुसलिम लिग क्योंकि चो 1990 था इसमें क्या किया घ्या हिंदू एन मुसलिम में इनकी उपलेशन के अक्वाडिंग जो क्युमिनल अकोड था मिनि आपको आपकी क्युमिनेटि के अपष। वर्स है वो दे जाएंगी इस तरह उन्होंने हमको डिवाइड रोल करने की पॉल्सी को अडॉप्ट किया हिंदू अलग मुस्लिम अलग जो एक्स्ट्रा ओर्डिनरी क्लासिस हैं उनके लिए अलग से इलेक्टरोट है इसको इस्टैबिश किया लेकिन इस चाइम पीरिड में हिंदू यान मुस्लिम है जी दोनों साथ बढ़ने लगती है इनके युन्टी इंक्रेस हो जाती है क्योंकि जब बालकन वोर होती है बालकन वोर में क्या होता है उसमें जो बटेशे हैं बटेशे टर्की के अंगेस्ट होती है और जो मुसलिम से हैं जी मुसलिम क्या करते है जो इनकी सिंप्ती है तर्की के लिए होती है because of religions aspect तो इसमें क्या होते है और जो congress है वो भी क्या करती है तर्की के लिए सिंप्ती रखती है लेकिन बटेशर है वो इनके अंगेस लड़ती है तो इनको पता चलते है हमको आपस में unite होना पड़ेगा इसलिए हम बटेशर है इनको अपनी country से भगा सकते है तो जो हमारा purpose था कि बटेशर जो कह रहे है हम इसके अंगेस चोगे बटेशर हिंदू एंड मुस्लिम के नाम पर हमको divide करना चाते थे लेकिन international situations है वो situation और हिंदू एंड मुस्लिम को साथ ले आती है तो during world war one टर्की है वो जर्मनी को join कर लेता है इसलिए जो इंडियन्स है स्पेशलिट जो मुस्लिम है उनके टर्की के साथ साथ जर्मनी के लिए वी सिंप्ती होती है लेकिन जर्मनी के हैं बटेशर के अंगेस थी first world war में और इसको चिताने के लिए बटेशर को चिताने के इंडियन्स ने बहुत ही important role play किया था हमने financial health भी की थी military की health भी की थी तो इस अगे time में क्या होता है जो Hindu and Muslim है वो unite हो जाते हैं और Indian National Congress and Muslim League जे दोनों collectively effort करते हैं कि हम आपस में मिल जाएं इसके efforts की वज़े से reunite होते हैं और लखनव पैक्ट है 1916 में वो पास होता है जिसमें क्या किया जाते है जिदोनों आपस में unite होकर बटेशर के अंगेश्ट लड़ना start करेंगे इस तरह जो policies of Muslim League है जे वी change हो जाती है after that third point is repressive policy of baptism जो बटेशर है वो क्या कर रहे है हमारे अंगेस बहुत रिफ्रेसिब oppressive policies हैं वो use करें हैं उन्होंने dual policy है इस point को use किया dual policy का meaning हो गया कि हमारी ही country में जो Congress के two group बन जाते हैं extremist and moderate इन दोनों के साथ different different policies हैं वो policies को adopt करते हैं वो जो moderate हैं इनके साथ sympathy रखते हैं क्योंकि moderates को उन्होंने क्या किया अपने Parliament में भी include किया था जो legislature assembly है moderate के most of the leaders इस assembly का member बन जाते हैं लेकिन जो extremist थे जैसे बाल पाल लाल उनके अंगेश्च oppressive policy adopt करते हैं वो जहां भी दिखते हैं उनको मारते हैं और उनको जो प्रिजन्स हैं इन में ले जाते हैं जिस वज़े से इन्होंने जो moderate and extremist है different different policies वो बनाते हैं और इसके इलावा जो criminal law amendment की जाती है जो 1913 क्या था इसमें क्या कहते हैं अगर कोई भी बटी शिर के अंगेस्ट कुछ भी बोरते हैं तो उसको बीना कुछ कही हम जेल में भी लेकर जा सकते हैं तो उसको कहां ले जाते थी कहां मारते थी कुछ नहीं पता चलता था तो इसके अगेस्ट एक्स्ट्रीमिस्ट खड़े थे इसलिए बटीश क्या करते थे एक्स्ट्रीमिस्ट को पूरी तरह से मार देना चाहते थे तो उन्होंने इंडिन प्रेस्ट इन पर भी रिस्ट्रिक्शन से पोस्ट कर दी जिस वज़े से एक्स्ट्रीमिस्ट हैं अपने व्यूस या वो व्यूस लोगों तक ना पहुंचा पाई तो इस तरह बटीशर हमारे अंगेस्ट रिप्रैसिव पोसिस को अडॉप्ट करें थे और इंडियन इस चाइम में क्या होती है उनके अंगेस्ट खड़े होती है और आपस में मिलकर बटीशर की अंगेस्ट पूर्न सवराज क डिमांड करने लगते है next is the first World War and Indian politics फ्रस्ट वर्ड व्यूंट पॉलिटक्स इन पॉलिटिक्स एसमें बहुत चेंज्जे सातीं है जो फ्रस्ट वर्ड वर थी जो 1914 से लेकर 1919 तक चलती है इस world war में इंडिया है बटेशर की बहुत ही liberal way से help करते है liberal way से कैसे बटेशर कहते हैं अगर आप हमारे इस world war में sport करते हो हमको military की sport चाहिए तो आप अपनी army है इसको हमारे पास बेजो and financial help करो अगर हम जेत जाएंगे उसके बाद आपको क्या मिलेगा आपको अजादी देंगे हम आपकी जो demands है वो fulfill कर सकते हैं लेकिन बदले में हमको क्या मिलता है जलियाँ वाला बाग मैसेकर जिसमें innocent people से उनके उपर गोलियां चला दी जाती है इस तरह बटीशर ने हमारे पोल्सिस जो हमने सिम्थी दिखाई थी उसके अंगेश्च हमारे साथ रिप्रैसिव पोल्सिस को अडॉप्ट किया तो इंडियांस ने फॉर्स वर्ड वर में जो बटीशर है इनकी physical help भी की by military services इंडियांस है इन्होंने बहुत ही अच्छे वे से बटीशर के लिए faithfully लड़ाई लड़ी थी जिसमें कहीं जगों पर इंडियांस जीते थे and financially lakhs of rupees बटीशर के लिए collect किये गए थे तो इस time period में जो इंडियांस हैं इंडियांस ने अपनी loyalty है और discipline हैं दोनों को अच्छे से pay किया था तो इस time period में हमको लग रहा था जो हमारी political demands है वो demand वे fulfill हो जाएंगी इसलिए हम बटीशर की favor में थे लेकिन बाद में क्या होता है बटीशर जब हमारी demands fulfill नहीं करते तो हम दुबारा से demand करते हैं बटीशर के against करते हैं जिस वज़े से बटीशर administration में कुछ change ले आते हैं तो नया act है वो pass करना पड़ता है next is a new sense of confidence means क्या होता है अब first world war के बाद जो Indian troops है इन में self confidence है वो increase हो जाता है पहले Indians को क्या लगता था कि जो European countries है इनकी army है इनकी army बहुत strong है हमें इसकी army के बराबर नहीं है लेकिन जब first world war में Indian troops है वो बहुत सारी जगों पर जो European army थी इनको हरा देते हैं उसके बाद लगता है हम भी बहुत ही अच्छे वेसे partition को भगा सकते हैं तो इस तरह उन्होंने एक नया confidence है वो increase हो गया Indian troops defeated the European army badly in many places जिस वज़े से उनमे self confidence arise होता है और उनको feeling आती है कि we are not inferior आप में अगर self confidence की कमी है तब तक आप हारते हो जब आप में self confidence आजाएगा तो हार सकते ही नहीं तो इसी तरह जब तक complexity है हम को लगते हम inferior है तब तक हम लड़ नहीं सकते जब उनको पता चलते हैं हम किसी से कम नहीं है हम अगर European Union है European countries के members हैं हम इनको हरा सकते हैं तो हम कवरास है meaningful independence है इसकी desire वी create हो जाती है वह विचाते हैं अब हमको independent country चाहिए हम बटेशर के अंडर नहीं रहना जाते self rule होना चाहिए next is home rule moments और इसे time period में home rule moments है वो start हो जाती है जो moments क्या करती है बटेशर के अंगेश्ट होती है जिसमें देश बगति की बाबन है वो create की जाती है जिसमें कहा जाते है हमको independent के साथ ही जीना है जिसमें दो famous नेम आते है Mrs. Annie, Besant and तेलग तो जो propagate करते हैं home rule moment को और इसके इलावा हर जगा पर different different reformers, nationalists हैं जो क्या करते हैं home rule moments हैं इनको start कर देती हैं कि हमको अपने लिए खुद ही रूल करना है हम अपने लोग खुद बनाएंगे हम self dependent चाहते हैं हम नहीं चाहते हैं कि हमारी country में बटीशिक का रूल चले इसी को home rule movement का जाते हैं इस time period में जो extremist हैं and moderates हैं जे वे close आ जाते हैं जे आपस में मिलकर क्या करते हैं अपनी movements को जादा strong कर देती हैं and इसी time period में जो students होते हैं वह वी इन movements को join कर लेते हैं पहले क्या था extreme कुछ leaders थे और extremist and moderate के leaders थे इस तरह अब जंग generation है वह भी independence के लिए लड़ने लगी है जब योद सामने आता है उसके बाद अब बटीशर भी डर जाते हैं जिसमें हम कहते हैं बक्त सिंग तो जो शीविद बक्त सिंग थे वह भी क्या थे वह तो भी योद थे जो college time से देश को independent कराने के लिए क्या करते हैं देश के लिए अपनी जान दे देते हैं उनकी engagement हो जाती है लेकिन वह अपनी engagement छोड़ कर अपनी शादित को तोड़ कर क्या करते हैं तो जीश सब कुछ क्या था क्योंकि यूद्ध चाती है अब हम बटीशर के अंगेस्ट करें हैं हम बटीशर की under rule नहीं करें करेंगे तो बटीशर क्या पोल से अडॉप्ट करते हैं उप्रैसी पोल से इन लीडर के अंगेस्ट खड़ जाते हैं तो इस तरह बटीशर प्रैसी पोल से अडॉप्ट करते हैं और जो इंडियन्स हैं इंडियन्स नेशनलिस्ट हैं वह क्या कर रहे हैं बटीशर के अंगे बाइका भूर मेरे पास चाहिए तो इस तरह लाला लाजपत राए हैं बाल गंगधर दिल गया वह क्या करती है और आप हमको अपनी अजादी नहीं देंगे हम वाइले मेल है जे वे यूश कर सकती हैं अगर आप हमारे जो परसन से आर्मी हैं इननों से पिपल को मारोंगे हम आप बटेशर को मार सकते हैं तो इस तरह टिट फोर टैट की पोल से अडॉप्ट की जाती है जिसके वज़े से बटेशर हैं हम लोगों को शांत करना चाते हैं इसी टाइम पीरिड में निया रूल है ने जो लेक्ट है उसको पास करने की जुरूरत पड़ जाती है नेक्स इस गदर पार्टी जो गदर पार्टी है जी बेस्टैबलिश होती है जो गदर पार्टी है जी क्यों इस्टैबलिश होती है क्योंकि रेस्या डिस्क्रिमिनेशन होता है and my treatment with Indians in foreign countries, foreign countries में Indian के साथ अच्छा behavior नहीं हो रहा, उनको first class realm में बैठी नहीं दिया जाता and जहांपर European के गर हैं, वहांपर Indians नहीं रह सकते थे, जिन schools में उनके बच्चे जाते हैं, हमारे उनके बच्चे नहीं जा सकते थे, फिस तरह racial discrimination होता है तो foreigner को जी समझाते है, कि हमारे साथ जो कुछ भी हो रहे है, जो भी multi-ment हो रहे है, इसकी वज़े क्या है, कि India slave है slavery country के साथ ऐसा ही behave होगा, इसलिए वो वी इंडिया को independent कराना चाहते थे इसलिए उनोंने गदर पार्टी है, इसको established किया in 1913, जिसको सौन सिंग बगना है, वो established करते हैं और उसके बहुत सारी branches है, वो खोले जाती है, एक ब्रांच पंजाब में भी होती है तो newspaper गदर है, वो चापते हैं, तो इसमें जो देश बक्ती की feelings है, उसको उजागर किया जाते है एड इसी गदर पार्टी में, जो first world war होती है, इस magic गदर पार्टी है इस गदर पार्टी ने इंडिया में आते हैं, लोगों में देश बक्ती की बावना है, उसको create करते हैं एंटी क्लोनर रूल के अंगेस्ट आवाज उठाते हैं, और इस time period में 17 years का लड़का, करतार सिंग सराबा, जो शिहीद हो जाते है मेंनी वो बटेशर के अंगेस था, इसलिए बटेशर ने उसको मार दिया इस तरह 17 सालों का बच्चा भी क्या करता है, देश के लिए, अजादी के लिए, अपने आजान है, उसको कुर्बान कर देता है तो इस तरह गदर पार्टी क्या करती है, रेवलिशन कर देती है, अंगेस था बटेशर, एंड रेवलिशनरी पॉइंट्स हैं, आर्टिकल्स हैं, एसस हैं, वो पब्लिश के जाती हैं, जिससे लोगों में पता चले कि हमको सवरास में रहना है, हमको इंडिपैंडनेस चाह तो इस तरहें, इंडियम में देश-बक्ती की बावना स्टाठ ओती है, इसके बुरांचे से पंचाब में अपन होती है, तो गदर पार्टी की गदर रहर है, वो स्टाठ हो जाती है, जो इंडिपैंडनेस के डिमांड करती है, य् नैक्स इस दे प्लिटिकल अवेक्नी इम इस लोग पुलिटिकली जागरित होते हैं उनको पता चलते हैं कि हमको भी इंडिपैंडनेस चाहिए जैसे व्यास्टन एज़िकेशन है और उसका लिट्रेचर हम पढ़ते हैं तो हमको पता चलते हैं कि जो इंडियन का एक इसिंट कलचर था वह कितना महान था इसलिए हमको भी इंडिपेंडनेस चाहिए तो जो यह कुल्चर है व्यास्टन कलजर इंडिपेंडनेस के फीलिंग से आम लोगों में क्रेट कर देता है तो ड्यूरिंग वर्ड वर्वर वन जो फॉर्म शौर्जस होते हैं वो इंडिपेंडनेस की इंपोर्टेंस है वो बताते हैं कि अगर एक कंट्री है अपनी इंडिपेंडनेस के लिए लड़ी है तो उसको शहीत का दर्जा दिया जाता है लेकिन आप क्या हो आप स्लेव हो तो जब फॉर्स्ट वर्ड वर में इनियन शॉल्जर्स है वो क्या होते हैं बटीशर जैंडर क कंट्री के शोल्जर्स है इनकी कोंटेक्ट में आते हैं तो इनको भी इंडिपेंडने जो स्क्योर्टी है इंडिपेंडनेंट कंट्री की इंपोर्टेंस है वो पताचलते हैं तो वह भी पुलिटिकल ही जागरित होते हैं और देश को अजाद कराना चाहते थे next is role of the great leaders उस extremist कहते हैं लेकिन बाल पाल लाल जिनोंने देश में लोगों का साथ दिया जिसमें उन्होंने युद्ध को भी अपने साथ मिलाया जिनके अगवाई के अंडर ही देश को अजादी मिली है अजादी सिर्फ चर्खे से नहीं मिली देश के लिए खून बहाने वालों के साथ मिल और वो इसका विद्रोग करते हैं उसके बाद लाठी चार्ज किया जाते हैं जिसमें इनकी दैथ हो जाती है तो इस तरह इन्होंने खुदेश के लिए खून बहा है उसके बाद ही हमको अजादी मिलती है तो हमारे महान लीडर्स हैं उस चाइम आती हैं मौडरेट्स हैं व हम पूरण सवराज लेकर आएं तो इस तरहें बाटेशर क्या कहते हैं कि हम आपको सवराज देंगे वह अधिसरवराज है आप फ्रीडम है वह देनी स्टार्ट कर देते हैं नेक्स इस ओंटेगो फिर्ट करे करते हैं जो फ़र्स वर्ड्वर वर होती है इसमें अगर इंडियं बटेशर का साथ नहें देते तो बटेशर को हेल्प की है इंडियन्स ने अगर इंडियन्स ना होते तो हम आज तक खार सकते थे तो इस तरह हमको भी पता चलते है कि क्लोनियल रूल से हमको नेकलना चाहिए तो हमारे उपर जो बटीशर है वो कैसी रूल करते हैं ही डिक्लियर बटीशर अच्छे विक्टरी इन वर्ड वर वर वन विद असीस्ट चैंस ओफ दा इंडियन्स एंड वो जह चाहते थे कि इसके बदले हम कॉंस्टिशुशनल डिवैल्प्मेंट करेंगे जो आप रिफॉर्म्स चाहते हैं हम वो लेकर आएंगे जो सवराज के दिमांड कर रहे हों हम आपको देंगे लेकिन विद इन दा बटीश इंपायल मैंनि बटीश का रूल चलेगा आपको इसके अंडर है सवराज है वो दिया जाएगा एंड उसके बाद आता है चैंस फॉर्ड स्कीम तो जो मॉन्टैगो थे वो के थे सेक्रेटरी जनर अफ इ करने के दिमांड कर दी मेनिं क्या है जिसमें सब्जेक्ट्स हैं वो डिवाइड के जाते हैं ट्रांस्फोर सब्जेक्ट्स रिजर्व सब्जेक्ट्स तो इस तरह वो अपनी नई स्कीम को लॉंच करना चाते थे और इसके लिए नए एक्ट की जुरूरती तो जिस अब को जिस बन जाते हैं जिस वज़े से 1919 का एक्ट है वो पास करना पड़ता है तो आज हमने इस शैशन में जिसके कोजिसे हैं वो के नेक्श शैशन में हम इसके मेन प्रवीजन करेंगी होप से कि आपको जी शैशन अच्छा लगा होगा अगर आपकी कोई क्वेरी है तो झाल